आप सब को पड़ान करता हूं और आप सब का दिन्वा ज़िए अगा हूं केजिए ने दुटू का देश ने दूटू का समुल चिर मनी चका मैं देजिसे छोटे से कारेकरता को हमारे सबी मित्रों ने मिलकर कर आपके मार्दसन्ग में जो जवाब दरी ती यदा भी आप सब का प्रेम आपका आप सिर्वाद सेयोग मिलेगा तो शिवरा सिंग चोहां जो तरे ते सिंधिया नरेंदर सिंग तोमर केलाश विजय वरगिया प्रलाद पतेल वीडी शिर्मा ये वो बड़े नाम थे वो बड़े नाम थे जो इस रेस में आगे बढ़ रहे थे लेकि मोहन यादव के नाम का सामने आना हम चाहेंगे कि आज पूरा देश ये समझे आपसे कि आखर इसी नाम के जरिए वो सर्प्राइज क्यों सामने आया क्या ये कैसा सर्प्राइज है जो सबको आप सोचने पर मजबूर करेगा या सब की सोच जो है वो साफ करेगा देखे बह कोई भी गेस नहीं कर रहा था जिसका नाम चलता है वो नाम हमेशा पीछे चला जाता है तो मुझे लगता है एक सोच समझ कर लिया हुआ फैसला और मैंने पहले भी कहा एक जातिगत समिकरण बनाने की कोशिश की गई है उन इलाकों को प्रतनी दित्व देने की कोशिश की गई है जो पिछड़ गये थे यहां बीजेपी ने इस बार उमीद से भी ज्यादा बेहतर प्रदरशन किया हो रिवा इलाके से अगर राजिंद्र शुकला जीत कराते हैं अगर 2003 से लगातार ML है उस इलाके को प्रतनी दित्व मिला है रिवा से कहते हैं कि एक मंत्री तक नहीं था अभी तक किसी क्याबिनेट में शिवरा सिंग की सरकार में पिछले 20 साल से रिवा से पहली बार अगर बन रहा है तो डिप्टी सियमी बन रहा है वहां से स्पीकर थे लेकिन रिवा से कभी कभी मंत्री नहीं पाया यह ब्रामन डॉमिनेटेट पूरा का पूरा इलाका यूपी की सीमा से लगा हुआ बुंदेल खंड इलाका है जो कि जहां पर समाजवादी पाटी बसपा सब अच्छा प्रदर्शन करते हैं अगर मंदसौर के इलाके से अगर देवडा साहब को डि मोहन यादव की सबसे बड़ी खास बात है जो उनका मैं बायोडाटा देख रहा था रस्लिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं मारा और मध्यपदेश की कुष्टी फेडरेशन के अध्यक्ष भी हैं तो यह एक स्पोर्ट्समें भी ह अगर उनके ट्वीटर फॉलोवर भी देखे जाए तो उनकी संख्या भी लाखों में है तो मुझे लगता है कि मोहन यादव जीप पर अगर उन्होंने दाव लगाया है तो समझकर लगाया होगा जीतने के बाद इसलिए 3-4 दिनों की देरी भरही हुई हो लेकिन इसका अस दिलों को प्रदिन तो मिलेगा खासकर मालवा इलाके से मालवा निमार जहां बीजे पीने अदबुत और मैं इस अवसर पर उनको बहुत-बहुत बदाई और सबकामना प्रिजित करना चाहती हूँ एक बतलाव की बात है उन्हें संगर्ज भी बहुत है 1984 से ततर्द काम किय मुंन है भाती जन्ता बर्टीका और हमाई विध्याति पाईशन से जिर दाउन वsmire ya lo आपको कितने खुशी लग रही है अभी 120 आपको किसा लग रहा है पूछ रहे हैं हमारे आदाव साब जो है आपके बेटे हैं किसा लग रहा है इसके बारे में बहुत अच्छा लग रहा है इसा बोड़ो कैसा लग रहा है आपको मुख्यमंत्री बन गए मोवंची तो आपको कैसा लग रहा है कि इन तस्वीरों के जरी आप समझे कि परिवार में कितनी ज्यादा खुशी हो रही है क्योंकि परिवार का सदब से अब मध्य प्रदेश के किसी एक अपने हाथ में ले रहे हैं यानि कि वो प्रदेश जिसे बीमारू राज्य से बाहर निकाल कर विकास की रहा में मुख्य के सतरा साड़े सतरा साल के कारेकाल के दौरान अब वो राज्य आगे दो कदम चार कदम बढ़ेगा डॉक्तर मोहन यादव के जरीए क्योंकि अब मुख्यमंत्री उन्हें बना दिया गया है अमिताब सिना जी हमारे साथ बने हुए हैं अमिताब जी मध्य प्रदेश में ब दिया कि बीजेपी जो दावे करती है उससे आगे भी बढ़ जाती है लेकिन डॉक्टर मोहन यादव को यहां पर जो चुना गया है क्या और खास वजह मानते हैं एक राजनीती के लिहाज से देखे तो क्या पुईवा चेहरा भी उन्हें मानते हैं और शिक्षक मंत्री की दृब्यूमिका भी वह ने भाज चुके हैं आपने कहा कि खेल की भूमिका में भी एक बड़ी जिम्मेदारी वह ने भाज चुके हैं तो और राउंडर के तौर पर उन्हें कहा जा सकता है तो उनकी तमाम जो अच्छाईयां हो तो दिखानी हैं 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 लेकिन सब से लिडर्शिप दो चली आ रही थी अगर नरेंज सिंग तोमर को स्पीकर बना जाता है तो इसका मतलब यह है कि वो पांच साल तक यही रहेंगे जो उनकी लोग सभा सीथ है उस पर फ्रेश चेहरे को दाव मिलेगा जो भी सांसद यहां से जीत कर गए थे चाहे फगन सिंग बल गा लेकिन जबलपूर जीतने के बाद उनको हो सकता है कि महाकौशल इलाके से जगर मिले एक मंत्राले में लेकिन ऐसी चीजों को प्रेडिक्ट करना कम से कम प्रधान मंत्री मोधी के कारे काल में बहुत ही दुशकर कारे है, एक element of surprise होता है हूँके इन फैसलों में, लेकिन इस element of surprise का फाईदा पाटी को होता है, क्योंकि इसका फाईदा जरूर मुहन यादव बन रहे हैं, तो पूरे के पूरे चाहे हो बिहार हो, चाहे मद्यपदेश हो, चाहे उत्तरपदेश हो, जहां ज पूरा संदेश पूरे नौर्थ हिंदी बिल्ट में जरूर जाता है इसलिए राजस्थान में भी आप किसी सप्राइज की ही उम्मीद का सप्राइज का ही इंदजार करें लेकिन सत्रीज़गड में एक विश्णुदेव साई ट्राइबल को मना दिया गया है यहां पर एक OBC क अभी कोई गेस नहीं कर पाया लेकिन नुदान मंत्री जो अपनी नई टीम आने वाले दिनों में अगले पाच्छे सालों के तयार करना चाहते हैं मोहन यादव को उस पे अब खरा उतरना होगा यह उनकी होगी जो डबल इंजन की सरकार इसमें मोहन यादव कितनी जो बड बीजेपी हमेशा से कहती रही है कि मदभेद हो सकता है पार्टी में मनभेद नहीं होता है पार्टी आला कमान जो फैसला करती है वो सभी की स्विकार्था लेते वे करती है राजनेतिक द्रिश्टी कोन क्या कुछ कहता है आपका देखे अब फैसला हो चुका है आला कमान का प्रधानमंत्री का फैसला है जिसको वहां जो तीनों परिवेक्षक गये थे उन्होंने इंप्लिमेंट कर दिया है अब पूरी पार्टी को साथ होकर चलना है प्रधानमंत्री ने तीनों राजियों में जीत के बाद बीजेपी ऑफिस कारेले जाकर एक ही लाइन कही थी कि हमे अरे लिए चारी जातियां है युवा महिला जलित और पिछणा किसान तो मुझे लगता है कि अगर ये पीएम उनको एक जटका दे चुके हैं मोमेंटम बनाये रखने की बात कर चुके हैं जातिये समिकरन बनाकर वहां पर एक नेत्वेत्व दे चुके हैं वही ट्राइबल की तर बढ़ चुकी है बिल्कुल सवाल यहां पर अमिताब जी यही था क्योंकि अब आगे है साल दो हजार चौबीस वह साल उसके वह महीने जहां पर जो नतीजे अभी आए सामने